हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं बीए थर्ड ईयर्स के जो है सेमेस्टर फिफ्थ के Sociology का चैप्टर, जिसमें हम करेंगे RURAL SOCIETY FAMILY यानी ग्रामीण समाज और परिवार। देखिए, ग्रामीण समाज परिवार जो है बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है बीए फाइनल ईयर के बच्चों के लिए जो फिफ्थ सेमेस्टर में है। इसमें आपको ग्रामीण समाज के विषय में, परिवार के विषय में हर एक पहलू जो है इसमें समझाने की कोशिश किया गया है, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन आपको पता ही है कि चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए और अमल भी करना चाहिए, वो ये है कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए, शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर जरूर करो, ठीक है। व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो कई मानने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एन आई एस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बी ए एम ए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। हमारा जो आज टॉपिक है वो है परिवार का अर्थ एवं परिभाषा। देखिए, परिवार के विषय में जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस जो हमारा ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक रहेगा, जिसमें हम परिवार के और परिभाषा और परिवार की जो है बुनियादी इकाइयों के विषय में हम चर्चा करेंगे और उसके हर एक पहलू पर विचार करेंगे। तो परिवार समाज की एक बुनियादी इकाई के रूप में होता है, यानी परिवार समाज की बुनियादी इकाई होता है और अपने न्यूनतम स्वरूपों में जो होता है इसमें पति पत्नी और बच्चे होते हैं। देखिए यहाँ पर अगर बात करें इनका, इसका न्यूनतम स्वरूप का, न्यूनतम का मतलब होता है छोटा रूप। छोटा रूप में जो होता है इसमें पति पत्नी और बच्चों को सम्मिलित किया गया है। अपने विशाल अर्थ में जो है जो है परिवार में कई पीढ़ियों के रिश्तेदार होते हैं, यानी जब विशाल रूप हम देखते हैं उसमें कई पीढ़ियाँ जो होती है साथ में रहती है, यानी कम से कम तीन जनरेशन तो देखने को मिल ही जाता है, जिसको हम विशाल परिवार कहते हैं, ठीक है। ये रिश्तेदार रक्त, विवाह और जरतन ग्रहण और सम्मिलित करते हैं, यानी ये भी जो होते हैं वो रक्त संबंधी होते हैं और या विवाह के द्वारा जो है इसमें सम्मिलित होते हैं, यानी बहुत बड़ा और विस्तृत परिवार कहा जा सकता है।
कानूनी तरीके से विवाही, विवाहित एक दंपति जब एक छत के नीचे रहते हैं और वह जन्म के आधार पर परिवार की इकाइयों को बनाते हैं, यानी इसको कानूनी जो है रूप दिया जाता है और इसमें जो है विवाहित के बाद वो दंपति एक छत के नीचे रहने लग जाते हैं। यानी कहते हैं विवाहित संस्कार हो जाता है तभी जाके वो परिवार में सम्मिलित भी होते हैं। ठीक है, दंपति सामान्य निवास करते हैं और बहुत ही समन्वयात्मक, सामाजिक और आर्थिक रूप से एक दूसरे को सहायता भी करने के लिए अग्रसर होते हैं। ये सदस्य एक दूसरे की आवश्यकताओं और विभिन्न महत्वाकांक्षाओं को पूरा भी करते हैं। यानी देखा जाए तो विवाह परिवार का सिर्फ उद्देश्य ये होता है कि एक दूसरे को सहायता करना, एक दूसरे की आवश्यकताओं को पूरा करना और महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने का उद्देश्य निहित होती है। परिवार में बच्चों का जन्म परिवार की पुण्यता देती है, यानी बच्चों का जन्म जो है परिवार को पुण्यता देती है। आपने देखा भी होगा और किसी स्त्री के अगर बच्चे जन्म नहीं लेते हैं तो उसको जो है समाज कई मानने में उसको कई तरह के जो है उल्लंघना देती है, कई तरह के गलत बातें कहती है जो समाज के लिए विडम्बना बन जाती है। तो कहते हैं अगर परिवार में बच्चे का जन्म होता है तो उस परिवार को जो है पूर्णता स्वरूप प्राप्त हो जाता है। इसके अतिरिक्त पति और पत्नी में स्नेह उत्पन्न होता है और यह स्नेह अपने परिवार में भी देखने को मिल सकता है। यानी उस दोनों में जो है स्नेह उत्पन्न होगा और दोनों एक दूसरे से जो है काफ़ी घनिष्ठ संबंध में जुड़ जाते हैं। सामान्य शब्दों में परिवार कम से कम दो व्यक्तियों के बीच में सामाजिक संबंध स्थापित करता है। यानी परिवार का अर्थ ही होता है कि एक से कम दो व्यक्तियों के बीच सामाजिक संबंध स्थापित होते हैं। मान लीजिए अगर विवाह होता है तो इसमें दो समाज आपस में मिलते हैं, एक लड़की पक्ष का, एक लड़के पक्ष का। तो इसमें दो व्यक्तियों के बीच में सामाजिक संबंध स्थापित होते हैं। परिवार के ये सदस्य जन्म, विवाह और दत्तक ग्रहण से जुड़े हुए होते हैं। यानी जन्म हो, विवाह हो, दत्तकरण ग्रहण हो, सभी से जो है आपस में ये लोग जुड़ जाते हैं। परिवार एक नातेदारी समूह है जिसका आधार विवाह की संस्था होती है। यानी परिवार एक नातेदारी समूह है जिसका आधार और संस्था जो होती है विवाह होती है। इस अर्थ में परिवार एक ही मकान में निवास करता है और इस स्थिति में दोस्तों जो होता है परिवार एक ही जो है मकान में निवास करके जो है अपना जीवन संपन्न करती है। इसकी परिभाषा में कहना चाहिए कि परिवार बहुत करके स्थायी संबंध रखने वाले सदस्य का समूह है। देखिए, अगर परिवार का अगर आप परिभाषा देते हो या अर्थ बताते हो तो परिवार को आपको इतना ही याद रखना चाहिए कि परिवार बहुत करके अस्थायी संबंध रखने वाले सदस्यों का समूह होता है, क्योंकि ये अस्थायी संबंध रखते हैं उसी का एक समूह होता है, तो इसी को हम परिवार कह सकते हैं। सदस्य के संबंध विवाह, रक्त या दत्तक ग्रहण कर द्वारा बने होते हैं, यानी विवाह के द्वारा भी ये परिवार सदस्य बनते हैं, रक्त संबंध से भी बनते हैं और दत्तक ग्रहण भी करके भी बनाया जा सकता है। परिवार जो है प्रजनन प्रदान करता है तथा इसमें बच्चों का पालन पोषण और समाजीकरण भी होता है। यानी देखा जाए तो परिवार में ही प्रजनन होती है, इसमें बच्चे उत्पन्न होते हैं और बच्चे को देखभाल भी परिवार का ही दायित्व आता है और इसमें सारे सामाजिक जो क्रियाएँ होती है वो सारे क्रियाएँ जो इसमें निहित रहती है।
यहाँ तुम्हें यह ध्यान देखना चाहिए कि परिवार घर में बड़ा अंतर है। देखिए, परिवार और घर में बहुत ही अंतर यहाँ देखने को आपको मिलेगा। घर में केवल परिवार के सदस्य ही नहीं हो रहते हैं, कई सदस्य और भी रहते हैं। अतुल इसके अंदर वे सभी व्यक्ति होते हैं जो एक दूसरे से संबंध नहीं होते हुए भी फिर एक दूसरे के मकान में निवास करते हैं। तो यानी मकान और परिवार दो अंतर पाया जाता है। देखिए, घर जो होता है, घर में कई तरह के लोग रह सकते हैं, आपके मित्र भी रह सकते हैं, आपके सगा संबंधी भी रह सकते हैं, ठीक है। तो इसको परिवार नहीं कहा जा सकता, इसको घर कहा जाता है। तो घर जो है कई सदस्यों को हो सकते हैं, इसे हम परिवार नहीं कह सकते क्योंकि एक मकान में कई व्यक्ति निवास कर सकता है। इसका इसका अर्थ यही हुआ कि परिवार में रिश्तेदार रहते हैं जबकि घर में लोग निवास करते हैं। यानी परिवार में सिर्फ रिश्तेदारों को ही मान्यता दी जाती है, लेकिन घर में कोई भी लोग निवास कर सकता है। यह घर और रिश्तेदारी एक दूसरे के पृथक कर देते हैं। देखा जाए तो रहने का जो स्थान है वो घर कहलाता है और यह एक कमरा भी हो सकता है। एक व्यक्ति जो अकेला रहता है कहा जा सकता है, वह एक घर में रहता है लेकिन परिवार में वो नहीं रहता है। यदि यहाँ पर हम बात करें परिवार का समाज शास्त्रीय महत्व, तो समाजशास्त्री परिवार का महत्व क्या होता है, समाजशास्त्रियों ने इसके क्या रूप दिया है, ऐसा क्या डेफिनेशन दिया है। तो परिवार का अध्ययन महत्वपूर्ण है और यह इसलिए है कि मानव समाज में परिवार बुनियादी आधार है। मानव समाज में जो है परिवार बुनियादी आधार है और समाज के निर्माण में इसकी जो है बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका भी रहती है। यह मानव समाज की यानी पुरुष, स्त्री और बच्चों को अस्थायी संबंध में भी जोड़ता है। इसे मानव संस्कृति और नर्सरी भी कहा जाता है। यानी यहाँ पर आप देख सकते हो कि बच्चों, पुरुष, स्त्री के जो है यहाँ पर मानव प्रकृति का एक नर्सरी के रूप भी बताया जा सकता है। परिवार में बच्चों के इस तरह से पाला पोसा जाता है कि वो वयस्क होने पर विभिन्न परिस्थितियों में वैसा ही व्यवहार करेंगे। यानी परिवार का अर्थ ही होता है, कहते हैं जो व्यक्ति परिवार से टूट जाते हैं वो अलग ही अपना जीवन व्यतीत करने लगते हैं और उनका व्यवहार में भी काफ़ी परिवर्तन देखने को मिल जाता है। तो इसलिए परिवार जो है वयस्कों में उनके व्यवहारों पर भी नियंत्रण करता है। यानी परिवार में जैसा स्थिति होगा बच्चे उसी प्रकार के व्यवहार भी यहाँ पर करेंगे। यह सुनिश्चित हो सकता है। दूसरे शब्दों में परिवार मानव व्यक्तित्व की नींव डालता है। यानी दूसरे शब्दों में देखा जाए तो परिवार जो है मानव व्यक्तित्व की नींव रखता है, क्योंकि परिवार में ही बच्चे जो है सारी बातों को सीखते हैं और इसको ग्रहण करके जो है अपना जीवन में या जो है लगाते भी हैं। तो इसलिए परिवार जो है मानव व्यक्तित्व की नींव डाल देती है और इसी नींव को जो है आगे बढ़ाया जा सकता है।
परिवार को संस्कृति या स्थानांतरण बिंदु भी कहा जाता है। देखिए, परिवार जो है एक संस्कृति का स्थानांतरण बिंदु भी कहा जा सकता है, क्योंकि ये स्थानांतरण भी होती है। यह हम जानते हैं कि संस्कृति पर्यावरण का मानव निर्माण भाग है और परिवार में बच्चा संस्कृति के प्रत्येक पहलू के परिचय भी हो जाती है। जब व्यक्ति वयस्क हो जाता है तो वह अपने व्यक्तित्व के ज्ञान को सामाजिक मानदंडों, रीति रिवाजों और जीवन के भौतिक पहलुओं को छोटे बच्चों को समझाते हैं। ठीक है, हम जो है अपने बच्चों को यही बात समझाने की कोशिश करते हैं कि समाज में हमें किस प्रकार रहना है और किस प्रकार जो है अपना जीवन यापन करना है। एक वयस्क परिवार के दो प्रकार के परिवार का सदस्य हो सकता है, यानी एक वयस्क व्यक्ति जो है दो प्रकार के परिवारों को सदस्य हो सकता है। एक परिवार वह जहाँ उसका जन्म हुआ है, इस परिवार को जो है अभिविन्यास का परिवार कहते हैं और इस प्रकार के परिवार में व्यक्ति को पहचान पुत्र या पुत्री की तरह होता है। यह परिवार व्यक्ति के जीवन और व्यक्तित्व पर निर्मात्मक प्रभाव डालता है। देखिए, यहाँ पर दो तरह के जो है परिवार सदस्य हो सकता है, यानी एक वयस्क दो परिवार का सदस्य हो सकता है। एक तो हो जाता है, जैसे कि आपको बताया ही गया है कि पुत्र या पुत्री के रूप में हो सकता है, यानी एक घर में रह रहे हो आप पुत्र और पुत्री के रूप में, लेकिन पुत्र और पुत्री जो है आपस में मैरिज नहीं करते हैं, उनका मैरिज जो होता है कुछ दूसरे परिवार में होता है, तो वो दूसरे परिवार के साथ जुड़ते हैं, जैसे कि यहाँ भी बताया भी गया है। विवाह के बाद व्यक्ति जिस परिवार से बनता है उसे प्रजनन का परिवार कहते हैं, यानी प्रजनन परिवार कहलाता है। इस परिवार में जो है विवाहित दंपति बच्चे को जन्म देते हैं और उनका पालन पोषण भी करते हैं। इसे चित्र में भी दर्शाने की कोशिश किया गया है। देखिए, यहाँ पर जो है चित्र में भी साफ शब्दों में आप समझ सकते हो कि अभिविन्यास का परिवार और प्रजनन का परिवार। अभिविन्यास जहाँ व्यक्ति ने जन्म लिया है, ठीक है, उसमें पिता, माता, भाई, बहन सारे आ जाते हैं। व्यक्ति इगो यानी पति पत्नी, पुत्र पुत्री, तो इस तरह से जो है प्रजनन का परिवार बनता है, यानी अभिविन्यास का परिवार जो है प्रजनन का परिवार के रूप में बदल जाता है। तो इसलिए एक व्यक्ति जो है दो परिवारों से जुड़ता है। तो आप समझ ही गए होंगे किस प्रकार जो है ये एक व्यक्ति जो है दो परिवारों में जुड़ जाता है। उसके पश्चात है परिवार की विशेषता। अब देखिए, हमने सारी बातों पर चर्चा कर लिया, अगर हम इनकी विशेषता न जाने तो यह अधूरा रह जाएगा। परिवार सामाजिक संगठन की बुनियादी इकाई है, ये इसका हमने पहले भी चर्चा किया है कि परिवार सामाजिक संगठन की बुनियादी इकाई है और इसे कुछ निश्चित लक्षण होते हैं जो नी-, नीचे दिए जा रहे हैं। यानी सबसे पहला तो लक्षण यही आता है कि सार्वभौमिकता, यानी सार्वभौमिकता का अर्थ यही हुआ कि एक सामाजिक इकाई के रूप में परिवार सार्वभौमिक होते हैं, यानी ये सार्वभौमिक होते हैं और ये विश्व में कोई भी एक ऐसा समाज नहीं होगा जिसमें परिवार न मिले, यानी संसार में हर जगह आपको परिवार देखने को मिलता है। इसे सार्वभौमिक इसलिए भी कहते हैं क्योंकि व्यक्ति और समाज के कुछ ऐसे काम हैं जो परिवार के बिना नहीं हो सकता है। यानी बहुत से ऐसे काम हैं दोस्तों जो परिवार के बिना संभव ही नहीं है। कहते हैं जैविक हो, आर्थिक हो, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक प्रकार ऐसे हैं जिन्हें परिवार के बिना कोई और सामाजिक संस्था नहीं कर सकता। यानी सारे कुछ जो होता है परिवार में ही मिलता है। मान लीजिए माता पिता का प्रेम है तो यूँ कोई संस्था नहीं देगा आपको, वो आपके परिवार में माता पिता के द्वारा ही दिया जाएगा। कहते हैं बहुत से ऐसी चीज़ जैसे भाई बहन का प्रेम प्रेम हो गया तो ये कहीं और नहीं मिलेगा, आपको परिवार में ही मिलेगा। तो इसीलिए परिवार जो है सार्वभौमिकता के रूप में देखा जा सकता है। वास्तव में देखा जाए तो समाज के पास इसका और कोई विकल्प ही नहीं है जो कि प्रतिबद्धता और निस्वार्थ भाव से उन सब कामों को कर ले जिन्हें हम बखूबी परिवार कर लेता है। अगर देखा जाए तो कहते हैं कि परिवार में जो है स्वार्थ नाम की चीज़ नहीं होती है, क्योंकि परिवार एक बंधन होता है जहाँ पर हर व्यक्ति जो है एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ होता है। यानी परिवार में स्वार्थ की भावना नहीं होती, निस्वार्थ होते हैं और निस्वार्थ होकर जो है एक दूसरे के लिए सदैव अग्रसर होते हैं और सदैव ही एक दूसरे को अच्छा करने की कोशिश करते हैं। उसके पश्चात है संवेगात्मक आधार। देखिए, संवेगात्मक आधार जो होता है परिवार सदस्य एक दूसरे से जो है संवेगात्मक रूप से जुड़े हुए होते हैं। ये सदस्य एक दूसरे से प्यार, प्रवाह और सुरक्षा भी देते हैं। परिवार के कल्पना कल्याण के लिए सदस्य किसी भी त्याग करने को तैयार हो सकते हैं। तो ये सर संवेगात्मक आधार जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें जो है वो एक दूसरे को प्यार, प्रवाह, सुरक्षा देते हैं और कभी-कभी तो वो कल्याण के लिए यानी दूसरे के परिवार के कल्याण के लिए कई कई सदस्य जो है अपनी त्याग भी करने को तैयार हो जाते हैं, अपने जीवन को भी जो है संकट में डाल देते हैं। तो इसी को ही परिवार कहा जाता है। बात करें अगर हम अगली पॉइंट को, सीमित आकार। कहते हैं बुनियादी रूप में परिवार में पति पत्नी और उनके अविवाहित बच्चे ही होते हैं, यानी छोटा परिवार इसको कहा जाता है। यह एक छोटा समूह भी होता है जिसमें सदस्य के रूप में वो लोग होते हैं जो विवाह या रक्त संबंध से जुड़े होते हैं। वो बड़े परिवार दिन ब दिन छोटा आकार हो रहा है, यानी बड़ा परिवार के जो बातें हम करते थे वो आज जो है बड़े परिवार बिल्कुल ही ख़त्म हो गया है। आज का देखा जाए तो जैसे ही बच्चे बड़े होते हैं काम वाम करने लग जाते हैं और जैसे ही शादी मैरिज होता है वो माता पिता को त्याग के अलग रहना स्टार्ट कर देते हैं। तो आज बड़ा परिवार का जो विकल्प हम सोचते थे, आज बड़ा परिवार जो है बिल्कुल ही ख़त्म हो गया है। आज जो है व्यक्ति अपने पत्नी के साथ अलग रहना ही पसंद करते हैं और अलग जो रह के अपना जीवन यापन करने करते हैं। उसमें जो है माता पिता को रखना नहीं पसंद करते हैं, उनको जो है अलग ही रखना पसंद करते हैं। तो ये हमारे समाज के लिए बहुत बड़ी विडम्बना है, बहुत गलत है। क्योंकि एक बात मैं सदैव जानता हूँ कि कहते हैं माता पिता बच्चों को इसलिए पाल पोस के बड़ा करते हैं कि बाद में जो है वो वृद्ध का सहारा बने। लेकिन बच्चों के जो मानसिकता यहाँ बिगड़ती चली जा रही है, वो एकल रहना चाहते हैं, वो बहुत ही गलत है। कहते हैं अकेला रह के हम कुछ भी नहीं कर सकते। जैसे मैंने भी आपको कई बार बताया है कि Tripan study centre जो है अकेला कुछ भी नहीं है, क्योंकि मैं एक हूँ, मैं अनेक होना चाहता हूँ। क्योंकि कहते हैं जितने लोगों की संयोग मिलता है उतना वो विस्तृत और अच्छा बनता है।
तो यहाँ परिवार भी बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। मान लीजिए आप अकेला रहते हो, अगर आपको कोई तरह का तकलीफ होता है, मान लीजिए किसी कारणवश उनके अगर पति कहीं गए हुए हैं या पत्नी कहीं गई हुई है तो उसको देखभाल कौन करेगा? लेकिन परिवार में अगर रहते हो कोई ना कोई आपको सहायता करने के लिए मिल जाता है। तो इसका हम नुकसान भी जानेंगे और समझेंगे कि परिवार होने का क्या जो है फ़ायदे हैं। तो ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट रहता है यहाँ पर कि परिवार आजकल जो है सीमित आकार धारण करता चला जा रहा है, क्योंकि लोगों की मानसिकता आज बदल रहा है। लोग लेकिन गलत चीज़ें कर रहे हैं, क्योंकि कहते हैं हमारा समाज में पूर्व समय से लेकर आज तक एक ही उद्देश्य से जो है माता पिता बच्चों को जो जन्म देते हैं कि वो आगे चल के उनके सहारा बनेंगे, उनके साथ रहेंगे, उनके सेवा करेंगे। क्योंकि जिस प्रकार माता पिता ने बचपन में बच्चों को सेवा किया होता है, वही आशा वो रखते हैं कि बुढ़ापा में जो है बच्चे भी माता पिता का सहारा लें। लेकिन कहते हैं सहारा देने की जगह पर तो, तो सहारा ही छीन लेते हैं, वो अलग रहने लग जाते हैं, माता पिता को अलग ही छोड़ देते हैं मरने के लिए, जो कि कदाचित भी उचित नहीं है। वो अपना जीवन स्वयं ही व्यतीत करना पसंद करते हैं। कहते हैं सामाजिक संरचना में एक एक ही परिवार का स्थान। कहते हैं सभी सामाजिक समूहों में एकाएकी परिवार बुनियादी रूप से अनिवार्य होते हैं। सामान्य या उन्नत समाजों में जो सामाजिक संबंधों की संरचना होती है उसे बनाने का काम परिवार ही करता है। यानी सारे जो रूल रेगुलेशन होते हैं, बुनियादी स्वरूप होते हैं, सारे के सारे सामाजिक संरचनाओं में जो एकल परिवार का स्थान बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। बात यहाँ अगर हम करें सामाजिक नियमन का, तो कहते हैं परिवार सामाजिक मापदंड के अनुसार कार्य करते हैं। यानी जो समाज में रूल रेगुलेशन बने हुए हैं उसी मापदंड पे जो है अपना कार्य करते हैं। समाजीकरण की प्रक्रिया के माध्यम से परिवार के सदस्यों को सामाजिक मापदंडों और रीति रिवाजों का पालन करने का जो है प्रशिक्षण दिया जाता है। परिवार के सदस्य के बीच में अंत संबंध और अंतक्रियाओं का मार्ग दर्शन सामाजिक और कानूनी नियम द्वारा भी किया जाता है। यानी ये सामाजिक नियमन कहलाता है जिसमें सभी रीति रिवाज और मापदंडों को जो है परिवार को पूरा करना होता है और अंत संबंधों और अंतक्रियाओं को मार्गदर्शन और कानूनी नियमों द्वारा भी किया जा सकता है। उसके पश्चात है परिवार की अस्थायी और अस्थायी प्रकृति। कहते हैं परिवार की संस्था सार्वभौमिक होती है तथा निरंतर चलने वाली होती है, लेकिन एक विशेष परिवार तब तक चलता रहे जब तक पति और पत्नी एक साथ रहते हैं। यानी पति पत्नी जब एक साथ रहते हैं तभी परिवार चलता है और वह परिवार के नाम और परंपराओं को बनाए रखते हैं। ऐसा होने पर परिवार की जो है साइकिल का एक पहिया चला चलता रहता है, यानी साइकिल के पहिए जैसे चलता रहता है, दो अगर ना हो तो, तो चलना संभव नहीं है। तो कहते हैं इन सब की संयोग भी बहुत ज़रूरी है। बात करें उपयुक्त विशेष लक्षणों को अतिरिक्त परिवार को सामान्य लक्षण भी होते हैं। ये लक्षण यहाँ पर दर्शाया गया है। पहला होता है मैथुन संबंध। कहते हैं एक परिवार का जन्म तब होता है जब सामाजिक मानदंडों के अनुसार उनका विवाह हो जाता है। यानी सामाजिक मानदंडों के ऊपर विवाह होता है तो इसको जो है कहते हैं परिवार का एक जन्म होता है। कहते हैं जो माता पिता होते हैं इस बात के लिए नहीं डरते हैं कि उनके लड़की ने जन्म लिया है। माता पिता तो कर्मों के लिए डरते हैं। कहते हैं आज के समाज में जो है लड़कियों को इतना महत्व नहीं दिया जा रहा, जो कि गलत है। कहते हैं उनको जन्म के पश्चात ही उनको मार दिया जाता है। लेकिन कहीं हद तक जो होता है लड़की भी जो होती है अपनी विचारधारा को जो है जो है ज्ञान कसौटी पे नहीं परखती है और दूसरे के बातों में बहुत जल्दी आ जाते हैं, भावनाओं का यहाँ पर लेती हैं, विचार धरते हैं, जिसकी वजह से वो गलत राहों पर चले जाते हैं और इससे माता पिता का जो है सर नीचा हो जाता है। तो इस वजह से भी कहा जाता है कि जब कहते हैं समाज में जब विवाह हो जाता है, रूल रेगुलेशन से हो जाता है, तो एक परिवार का जो है जन्म हो जाता है, एक नया समाज बन जाता है, नया जन्म हो जाता है। और मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ कि लड़की का जो अगर विवाह होता है, अगर दूसरे घर में प्रवेश करती है तो उसका नया जन्म के समान होता है। वहाँ पर आप जैसे जिस प्रकार से उनको रूल रेगुलेशन बताओगे, समझाओगे, वो उसी प्रकार को वो ग्रहण करेंगे। लेकिन आजकल कहते हैं ये माता पिता के साथ अधिक समय नहीं बिता पाते हैं, ये सदैव ही अलग हो जाने के फिराक में रहते हैं और अलग ही अपना दुनिया बसाने के चक्कर में रहते हैं। और इसके कारण क्या होता है कि इनका जीवन भी ज़्यादा दिन नहीं चलता है, वो जो होते हैं तलाक के रूप में अलग टूट जाता है और अलग हो जाते हैं। क्योंकि परिवार में रहने से ये होता है कि कोई भी प्रकार की गलतफहमी होता है तो परिवार उसको मिल के उसको सुलझाने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये अलग रहते हैं, अलग परिवार से दूर रहते हैं, तो परिवार भी उनके जो है तकलीफ़ों से अवगत नहीं होता है और इनका जो है बहुत जल्दी संबंध भी टूट जाता है। कहते विवाह द्वारा ही पति और पत्नी मैथुन संबंध रखते हैं, यानी इनका मैथुन संबंध जो होता है, लैंगिक संबंध होता है, ये विवाह के द्वारा ही स्वीकृति मिलती है और इस तरह जो है अपने यौन वृत्तियों को संतुष्ट करते हैं, यानी यौन जो होता है क्रियाएं उसको करते हैं। कहते हैं स्वस्थ जीवन बिताने के लिए यौन संबंध की इस मूल्य प्रवृत्तियों को संतुष्ट करना आवश्यक होता है, क्योंकि कहते हैं अगर स्वस्थ जीवन आपने जीना है तो कहते हैं हर एक क्रिया जो है जरूरी है, क्योंकि जब तक इंसान अपनी क्रियाएं नहीं करेगा वो स्वस्थ नहीं रह सकता है। क्योंकि हर अगर कहते हैं ना, अगर कोई रूल रेगुलेशन बनाई गई है, नेचर ने उसको बनाया है, तो उस नेचर के बनाए हुए रूल रेगुलेशन पे भी आगे बढ़ना भी जरूरी होता है। कहते हैं सामान्य निवास, परिवार के सदस्य सामान्यतः एक ही छत के नीचे रहते हैं और इस सदस्य में पति पत्नी, उनके बच्चे तथा अन्य रिश्तेदार सम्मिलित होती है, जो कि एक सामान्य निवास स्थल कहा जा सकता है। उसके पश्चात है वंश क्रम की गणना। परिवार में बुनियादी रूप से देखा जाए द्विवर्ती समूह होते हैं। ये समूह पति और पत्नी की ओर से बने होते हैं, लेकिन इनमें बच्चा पिता के वंश से होते हैं या माता के नाम यानी वंश और संपत्ति से जुड़े हुए होते हैं। ये सब अस्थायी परंपरा के अनुसार जुड़े हुए होते हैं। सामान्यतः उत्तर भारत में पितृवंशीय परिवार होते हैं और दक्षिण भारत में मातृवंशीय और मातृवंशी दोनों प्रकार के परिवार पाए जाते हैं। यानी वंशक्रम की गणना अगर हम बात देखें तो इसमें इतना ही आपको दिमाग में रखना है कि ये या तो मातृवंशी हो सकते हैं या पितृवंशी हो सकते हैं। कहते हैं भारत, उत्तर भारत में आपको पितृवंशी परिवार ही देखने को मिलेगा, लेकिन दक्षिण भारत में जो है ये मातृवंशी परिवार और पितृवंशी परिवार दोनों ही आपको देखने को मिल सकता है।
कहते हैं अगर आर्थिक व्यवस्था हम देखें तो आर्थिक जो है प्रत्येक परिवार अपने सदस्यों को आर्थिक अवस्थाओं अवस्थाओं की पूर्ति करना चाहता है। सामान्यतः परिवार के व्यस्त व्यक्ति किसी न किसी धंधे को करते हैं और परिवार के सभी सदस्यों को आवश्यकता को पूरा करने की कोशिश करते हैं। परिवार में यह भी देखा जाता है कि वृद्ध और बीमार सदस्यों की देखभाल की जा सके। तो ये बहुत ज़रूरी है आर्थिक व्यवस्था के रूप में परिवार में रहना बहुत ज़रूरी होता है। इससे हर तरह की जो है समस्या का समाधान हो जाता है समय रहते हुए। हमारा अगला टॉपिक जो है दोस्तों परिवार के प्रकार, यानी परिवार के प्रकार क्या है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगर हम इसको ना किए तो हमारा यह अधूरा रहेगा, क्योंकि समाज में परिवार कई तरह के प्रकार होते हैं। व्यक्ति और समाज अपनी बुनियादी आवश्यकताओं के लिए बहुत अधिक निर्भर भी होते हैं। यदि व्यक्ति और समाज की आवश्यकताएँ उचित ढंग से पूरा नहीं की जा जाती है तब दोनों का जीवन जो रहना कठिन हो जाता है। तभी हम परिवार में रहते हैं कि परिवार में हर तरह की चीज़ें जो है हमें मिल सकती हैं। इस कारण परिवार द्वारा किए गए प्रकार बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो जाते हैं और यह हम परिवार के महत्वपूर्ण प्रकारों के विवेचन करके यानी जो है विचार करके हम जान सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमारे समक्ष यही आता है कि जैविक प्रकार, यानी परिवार में जैविक प्रकार कई तरह के होते हैं। देखिए सबसे पहला पॉइंट हमारा यही है जैविकीय प्रकार, यानी परिवार के जैविकीय प्रकार में पहला और सबसे महत्वपूर्ण प्रकार है पति और पत्नी के यौन संतुष्टि होती है। इसे हम जैविक कहते हैं। ये जैविक बायोलॉजिकली होती है क्योंकि इसमें यौन संतुष्टि होती है। यह संतुष्टि समाज द्वारा स्वीकृत नियमों से होती है, यानी इसमें जो अगर कहते हैं परिवार में अगर पति पत्नी को अगर मैरिज होता है तो ये समाज के द्वारा जो है स्वीकृति नियमों के अनुसार होता है और समाज जो है यौन यौन संबंध स्थापित करने को प्रमाणित भी करते हैं। दूसरी बात देखा जाए तो जो है बहुत महत्वपूर्ण प्रकार है बच्चों को जन्म देना होता है। देखिए अगर विवाह हो जाता है तो परिवार का जो है बनता तब है जब बच्चों का जन्म होता है। अगर बच्चों का जन्म न हो तो परिवार अधूरा माना जाता है, परिवार नहीं बन सकता है। एक बच्चे के रूप में परिवार को एक नई पीढ़ी मिलता है, क्योंकि बच्चों को जन्म से ये हो जाता है कि हमारा एक अगला पीढ़ी जो है तैयार हो रही है, जो परिवार के धरोहर को हस्तांतरित करता है, यानी इसी के द्वारा जो है परिवार का नाम, उसकी धरोहर आगे बढ़ता है। इसलिए बच्चे के जन्म को सबसे इम्पोर्टेंट माना जाता है। मानव प्रजाति इस तरह के परिवार से पैदा होने वाले नए सदस्यों को आगे बढ़ाती है और उसको जो है आगे उसको सभी मान्यता दी भी जाती है। उसके पश्चात परिवार का एक और जैविकीय प्रकार है, सभी परिस्थितियों में व्यक्तियों को संरक्षण देना होता है। यानी मैंने पहले भी कहा था आपको कि परिवार का सबसे बड़ा उद्देश्य यही होता है कि संरक्षण देना, यानी संरक्षण किसी प्रकार की भी हो सकता है। जैसे मैंने आपको कहा था कि मान लीजिए पति पत्नी में कोई विवाद होता है तो परिवार उसको सुलझा लेता है, पति पत्नी में कोई बीमार होता है तो उसके माता पिता संभाल लेते हैं, माता पिता बीमार होते हैं तो बच्चे संभाल लेते हैं, ठीक है, और बच्चे बीमार होते हैं तो उनके सभी मिलकर संभालते हैं। तो परिवार इसी रूप से संरक्षण भी देता है। परिवार का एक महत्वपूर्ण प्रकार है जो सदस्यों को बहुत ही सुरक्षा भी और उनका प्रभाव भी करना होता है। ऐसी सुरक्षा जो है नवजात बच्चों से लेकर वृद्ध व्यक्ति तक भी हो सकता है।
अगर संक्षिप्त में कहे तो परिवार अपना यह उत्तरदायित्व समझता है कि वो अपने सदस्यों को भौतिक और मानसिक रूप से योग्य एवं निपुण बनाए रखे। यानी परिवार इसी का ही नाम दिया गया है कि भौतिक और मानसिक रूप से योग्य एवं निपुण होना जरूरी होता है। उसके पश्चात है आर्थिक प्रकार। देखिए, जब तक परिवार के लोग आत्मनिर्भर नहीं हो जाते हैं, परिवार एक सीमा तक अपने सदस्य की भोजन, वस्त्र और आवास की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। यानी परिवार बहुत ज़रूरी होता है। कहते हैं आत्मनिर्भर होना एक परिवार में रह के ही संभव है। परिवार का मुखिया किसी काम धंधे या व्यवसाय को अपनाकर अन्य सदस्यों की आवश्यकताओं की पूर्ति अपनी आय से ही करता है। यानी परिवार का मुखिया का यहाँ पर बहुत बड़ा दायित्व होता है। कभी-कभी परिवार के सदस्य सामूहिक रूप से जो है कोई पारिवारिक व्यवसाय, खेती बाड़ी, पशुपालन, कुटीर उद्योग आदि करते हैं। इस तरह का जो है सामूहिक प्रयास परिवार के सदस्यों को रोजगार और आय भी देता है। तो ये तो एक देखा जाए तो एक तरह का आर्थिक प्रकार है जिसमें आर्थिक जो है यहाँ पर भोग हो रहा है। अन्य आर्थिक प्रक्रियाएं वो हैं जिनमें परिवार अपने उत्तराधिकारियों को संपत्ति और जिम्मेवारियां देती है। परिवार के बच्चों को यह सब प्राप्त होता है क्योंकि वो परिवार के सदस्य हैं और उनको जो है सारे उत्तराधिकारी जो पिता का था अब बच्चों को प्राप्त होती है। उसके पश्चात है बच्चों का समाजीकरण। देखिए, परिवार का सबसे अधिक महत्वपूर्ण प्रकार है बच्चों की देखभाल करना है और उन्हें अपना समाज की संस्कृति के अनुकूल भी बना बनाना है। समाजीकरण की प्रक्रिया में परिवार यह निश्चित करता है कि सामाजिक सीख में बच्चों को संस्कृति की भौतिक और इसी तरह के जो अभौतिक संस्कृति से परिचित कराए। यानी बच्चों को समाजीकरण सिखाया जाता है और वो संभव कहाँ होता है? परिवार में। कहते हैं मैंने एकल परिवार को कभी भी सही नहीं कहा है क्योंकि इसमें बच्चे जो है अपने दादा दादी से कुछ भी नहीं सीख पाते, क्योंकि आपको पता ही है कि एकल परिवार में सिर्फ पति पत्नी और बच्चे होते हैं। इसमें जो है दादा दादी को बिल्कुल ही यहाँ से परे कर दिया जाता है। लेकिन मैं एक बात जानता हूँ कि बच्चे जो होते हैं अपने दादा दादी से बहुत कुछ सीखते हैं, बहुत कुछ जानते हैं। इसलिए बच्चों का अगर परिवेश पारिवारिक रूप में हो तो वो उसके जीवन की यापन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण बन जाता है। समाजीकरण की प्रक्रिया में परिवार यह निश्चित करता है कि सामाजिक सीख में बच्चों को संस्कृति की भौतिक और इसी तरह के अभौतिक संस्कृति से परिचित कराया जाए। बच्चा परिवार के माध्यम से अपने समाज की भाषा, रीति रिवाज, व्यवहार, मापदंड और मूल्य विश्वास तथा सामाजिक भूमिकाओं को समझता है। यह सब पहलू अभौतिक संस्कृति के अंग भी होते हैं। यानी ये सारे के सारे जो होते हैं अभौतिक संस्कृति के अंग होते हैं और समाजीकरण की प्रक्रिया में ही परिवार बच्चों को भौतिक संस्कृति भी देती है। भौतिक संस्कृति का जो है सरोकार खदान पैदा करना, ठीक है, और मकान बनाना, बाँध यंत्र बनाना आदि सिखाने से भी होता है। यानी यहाँ पर बच्चे रह के हर तरह के जो है शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं और उस शिक्षा से अवगत भी हो सकते हैं।
वास्तव में समाजीकरण के बिना जो है संस्कृति का परिवर्तन नहीं हो सकता है, यानी समाजीकरण के कारण ही देखा जाए तो संस्कृति में परिवर्तन देखने को मिल सकता है। देखा जाए तो संस्कृति का अस्तित्व ही परिवार द्वारा किए गए समाजीकरण से होता है, यानी अगर परिवार नहीं होगा तो कोई भी सांस्कृतिक क्रम कांड नहीं होगा, क्योंकि आपने देखा ही होगा कि जो बच्चे शहरों की तरफ प्रयाण कर चुके हैं वो अपने सारे रीति रिवाज को भूल भी चुके हैं। कहते हैं उचित समाजीकरण के क्षेत्र में समाजीकरण करने वाले एजेंसी भी भूमिका महत्वपूर्ण होती है। इस एजेंसी को सदस्य माता पिता और अन्य रिश्तेदारों का व्यवहार जो है स्नेहपूर्ण होना चाहिए। ऐसा होने पर ही बच्चा अपने समाज के मापदंडों को पूरी तरह से अपने मन से अपनाता है। यानी कहते हैं कि जो माता पिता होते हैं, जो दादा दादी होते हैं, वो एक बच्चे के समान हो जाते हैं और बच्चे को बच्चा ही समझते समझे तो काफ़ी इम्पोर्टेंट भी होता है, क्योंकि दादा दादी सीखना जो है बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और ऐसा होने पर बच्चा अपने समाज के मापदंडों को पूरी तरह से मन से अपनाता है, क्योंकि उसको समझाने वाला उसी जैसा ही कोई मिल जाता है। उसके पश्चात है मनोवैज्ञानिक प्रकार, यानी यह मनुष्य का स्वभाव है कि वह बचपन से ही वृद्ध अवस्था तक परिवार के सदस्य का आकर्षक और ज्ञान को अपनी ओर खींचता है। परिवार के सदस्य अपने सदस्यों को संवेगात्मक सहायता, स्थायित्व और सुरक्षा देता है। व्यक्तियों को यह महसूस होता है कि और कुछ हो या ना हो, उसके परिवार के सदस्य तो खराब परिस्थिति में उसकी सहायता करने के लिए तैयार रहते हैं। तभी तो मैं मैं कहता हूँ कि मनोवैज्ञानिक प्रकार से जो है उनको काफ़ी सुरक्षा महसूस होता है, क्योंकि उनको एक एहसास होता है कि चलो मेरा अर्थव्यवस्था बिगड़ जाता है तो मेरे पिता के द्वारा जो पैसे कमाए जा रहे हैं उससे मुझे हेल्प मिल जाएगा, या अपने भाई के द्वारा कमाया गया पैसे से हमें कुछ मिल जाएगा, क्योंकि ये एक तरह से सुरक्षा प्रदान होता है। कहते हैं इससे हमें मनोवैज्ञानिक जो है काफ़ी हमें अच्छा महसूस होता है। तो यही बात यहाँ पर ज़रूरी होता है एक संयुक्त परिवार का। इसके बदले में एक व्यक्ति परिवार सदस्य के लिए अपना समय, शक्ति और धन देता है। मैंने अभी बताया भी था आपको कि ये जो होता है परिवार में रहने का यही सबसे बड़ा फ़ायदा होता है कि इसे समय, शक्ति और धन प्राप्त होती है अगर ऐसा कंडीशन बना तो। या अपने परिवार के लिए कड़ी मेहनत भी करते हैं और एक दिन परिवार के लिए सब कुछ कुछ छोड़कर विदा भी हो जाते हैं। तो यही तो परिवार होता है और यही परिवार का महत्व भी रहता है। जैसे कि यहाँ पर चित्र में भी आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है एकल परिवार को दिखाया गया है, जिसमें परिवार के सदस्य द्वारा दिया गया ध्यान और प्रवाह किया जाता है। यानी इस डायग्राम में देखा जाए तो माता पिता है और सिर्फ बच्चों को ही दर्शाया गया है। तो इसमें जो है परिवार छोटा है और ये अलग है, तो इस बात को जो है यहाँ पर दर्शाने की कोशिश किया गया है। अगला जो हमारा टॉपिक है दोस्तों, परिवार के प्रकार। कहते हैं परिवार के प्रकार क्या है। परिवार कई प्रकार के होते हैं। परिवार के प्रकार के वर्गीकरण में विभिन्न कारकों में ध्यान रखा जाता है। कुछ महत्वपूर्ण कारकों के आधार पर परिवार का वर्गीकरण इस प्रकार किया जा सकता है, जैसे कि यहाँ पर दर्शाया गया है।
यानी पहला यही बताता है कि आवास आवास नवविवाहित पति और पत्नी के निवास स्थानों को लेकर परिवार के तीन प्रकार जो है यहाँ पर दर्शाया गया है। एक होता है पितृस्थानिक परिवार और एक होता है मातृ स्थानिक परिवार और तीसरा जो होता है नवस्थानिक परिवार। आप इसे समझ सकते हो कि पितृ स्थानिक परिवार मतलब कि जो पिता के घर में जाके रहते हैं, मातृ स्थानिक परिवार यानी जहाँ माता के घर में रह, रहते हैं, और नव स्थानिक परिवार का अर्थ होता है जहाँ पर हम न माता के घर में रहते हैं न पिता के घर में रहते हैं, हम नवे स्थानिक परिवार में रहते हैं, यानी नया कहीं जगह पे जाके अपना जीवन यापन करते हैं। तो इसको तीसरे रूप के रूप में दर्शाया गया है। यदि इसी बात को हम विस्तार पूर्वक ले तो इसमें पितृस्थानीय परिवार में जब नवविवाहित पत्नी अपने पिता के घर को छोड़कर पति के माता पिता के घर चला जाता है तो ऐसे परिवार को हम पितृस्थानीय परिवार कहा जाता है। जैसे मैंने पहले भी बताया आपको, भारत के अधिकांश परिवार इसी प्रकार में आते हैं, यानी सभी जगह देखा जाए भारत में तो इसी चीज़ को प्रायोरिटी दिया जाता है, जहाँ पर जो है औरतें जो होती है अपने माता पिता के घर छोड़ के अपने पति के घर चली जाती है और वहाँ ही अपना जीवन यापन करती है। इसे हम पितृस्थानीय परिवार के रूप में जान सकते हैं। दूसरा जो होता है मातृस्थानीय परिवार, यानी जब विवाहित जोड़ा पत्नी के माता के घर पर निवास करता है तो इसे हम मातृ स्थानीय परिवार कहते हैं, जो कि बहुत कम क्षेत्रों में देखने को मिल सकता है, ऐसा बहुत कम देखने को ही मिला है। इस प्रकार के परिवार तब बनते हैं जब अपनी माता के मकान को छोड़कर विवाह के बाद पति के यहाँ नहीं जाती है और दूसरी और पति अपने पत, पत्नी के माता पिता के यहाँ ही चली जा चला जाता है। और इस प्रकार परिवार में पति अपने पिता के घर को छोड़ देता है। और ये पूर्व जो है उत्तर पूर्व की जनजातियों में जैसे कि गारो खासों में ऐसी मातृ वंशी परिवार दिखाने को मिला है। यानी यहाँ पर देखोगे उत्तर पूर्व की क्षेत्र में जहाँ जनजाति निवास करती है गारो और खासों में, तो इसमें मात्र स्थानिक परिवार को ही प्रायोरिटी दिया जाता है। उसके पश्चात है नव स्थानिक परिवार। कहते हैं जब कोई नवविवाहित दंपति किसी नए घर में बनता है जो माता और पिता से पृथक परिवार बनाते हैं, तब ऐसे परिवार को नवस्थानीय परिवार कहते हैं। पश्चिमी सभ्यता में युवा जोड़े नवस्थानीय परिवार को रहना ही पसंद करते हैं, जो आज के समय का विडंबना बन गया है। इसका अर्थ यह है कि वह एक नए घर में रहना चाहते हैं जो माता और पिता के निवास से भिन्न हो, यानी जहाँ माता पिता भी न हो वैसे जगह पर रहना वो पसंद करते हैं। ऑस्ट्रेलिया की कुछ जनजातियों में विवाहित जोड़ा मामा के पास या मामा के परिवार में रहना पसंद करता है और इस तरह के परिवार को जो है मातुल स्थानीय कहते हैं। उसके पश्चात दूसरा जो है प्राधिकार। देखिए प्राधिकार में दो तरह के आते हैं, यानी प्राधिकार दृष्टि से परिवार के दो प्रकार होते हैं, एक पितृ सत्तात्मक परिवार और दूसरा जो होता है मातृ सत्तात्मक परिवार। यानी अगर देखा जाए पितृ सत्तात्मक परिवार का मतलब यही होता है कि ऐसे परिवार जिसमें पिता औपचारिक मुखिया होता है, यानी पिता को ही यहाँ पर मुखिया का दर्जा दिया जाता है।
और परिवार में प्रशासनिक शक्ति पिता के पास ही होता है, यानी सारा जो घर का देखभाल पिता के द्वारा ही किया जाता है और पिता की आज्ञा ही बच्चों को मानना पड़ता है। उसे पितृसत्तात्मक परिवार कहा जाता है। और इस प्रकार के परिवार में प्राधिकार केवल पिता के पास ही होता है और वही परिवार का सब कुछ होता है। स्त्री और बच्चे को परिवार के पुरुषों को निर्णय और आदर्शों को मानना पड़ता है, यानी जो पिता बोलता है उसी को सभी को यहाँ पर मान्यता देना भी पड़ता है। परंपरागत भारतीय और चीनी परिवार जो है पितृसत्तात्मक परिवार के उदाहरण है। अधिकांश जो है पितृसत्तात्मक परिवार स्थानिक और पितृ परिवार परिवार की परंपरा होते हैं, यानी दोनों आपस में मिलजुल के यहाँ रहने की कोशिश करते हैं। यदि बात यहाँ पर हम करें मातृ सत्तात्मक परिवार, यानी माता का परिवार, यानी माता का यहाँ सत्ता हो और माता ही मुखिया हो, वह परिवार जिसमें माँ का स्थान केंद्रीय होता है, यानी माँ ही जो मुखिया होती है और उसके अधिक प्राधिकार सबसे ऊपर होता है, यानी जो है माता की ही बात माना जाता है, मातृ सत्तात्मक परिवार कहा जाता है। इस प्रकार के परिवार में प्राय घर में माँ की शक्ति महत्वपूर्ण होती है और मातृसत्ता परिवार केरल के नायर और असम के खासी तथा गोरो वंशों में पाए जाते हैं। अधिकांश मातृसत्तात्मक परिवार जो है मातृवंशी और जो है मातृ स्थानीय होते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि बात यहाँ पर हम करें आकार के रूप में, परिवार के हम देखें आकार के रूप में, तो आकार के आधार पर परिवार को दो भागों में बांटा गया है। एक, एक परिवार जो होता है एका परिवार और दूसरा जो होता है संयुक्त विस्तृत परिवार, यानी जिसके विषय में हम कई बार बात भी किए हैं। तो सबसे पहले तो हमारे समक्ष आता है एकाएकी परिवार, यानी इस परिवार में पति पत्नी और उसके अविवाहित बच्चे ही होते हैं, यानी बहुत छोटा परिवार। ऐसे परिवार का आकार छोटा होता है और शहरी क्षेत्र में एकाएक परिवार अधिक अधिक पसंद किए जाते हैं। शहर में परिवार का आकार छोटा इसलिए पाया जाता है कि यहाँ निवास के लिए स्थान में कमी होती है और इसी तरह शहरों में आर्थिक समस्याएँ भी होती है और लोगों की विचारधारा एक होती है। ऐसे ही कई अन्य कारक होते हैं। एक एक परिवार में सदस्य एक दूसरे के निकट से जानते हैं और वह परिवार जो है दंपत्तक मूलक भी होते हैं। यानी ये जो देखा जाए तो शहरी क्षेत्र में अधिक है, लेकिन देखा जाए तो इसका प्रभाव आज गाँव के क्षेत्र में भी देखने को मिला है, जहाँ पर विवाह होने के बाद जो है पति पत्नी अपने आप को अलग कर लेते हैं और अपना अलग ही घर बसाने की कोशिश करते हैं, वो माता पिता से दूर हो जाते हैं। तो उसे एक एक परिवार कहते हैं जिसमें पति पत्नी और उसके जो है अविवाहित बच्चे होते हैं, तो इसे हम एक एक परिवार का नाम दिया जाता है। उसके पश्चात आता है संयुक्त विस्तृत परिवार। देखिए ये परिवार रक्त और वैवाहिक संबंधियों होते हैं, इसमें एक से अधिक पीढ़ियाँ होती है, यानी इसमें तीन पीढ़ियाँ निवास करती है, दादा दादी हो गया, माता पिता हो गया और बच्चे हो गए, यानी तीन पीढ़ियाँ जो होती है इसमें सदैव निवास करती ही करती है।
संयुक्त परिवार के सदस्य एक दूसरे को आर्थिक और अन्य प्रकार की सहायता भी देते हैं, यानी इस परिवार बहुत अच्छा परिवार माना गया है और इसको ही प्रायोरिटी देने की जो है हर एक व्यक्ति को जो है अग्रसर होना भी चाहिए, क्योंकि इसमें जो है सदस्य एक दूसरे को आर्थिक और अन्य प्रकार की सहायता मिल जाती है, या किसी प्रकार का प्रॉब्लम हो तो उसका सोल्यूशन बहुत ही आसान तरीके से हो जाता है। इस परिवार के लोग सामान्य तथा संयुक्त परिवार के मापदंडों को अपनाते हैं और ये प्राय एक छत के नीचे रहते हैं और सम्मिलित प्राधिकार उन्हें एक सूत्र में बांध देता है। यानी प्राधिकार जो होते हैं एक के पास होता है जो बुजुर्ग होते हैं, और वही इस परिवार को नियंत्रण भी करते हैं और इस नियंत्रण में सभी व्यक्तियों को जो है बात मानने का भी पड़ता है। यदि बात करें हम विस्तृत परिवार का, तो यह एक एक परिवार का विस्तृत रूप है। यह विस्तृत निकट के रिश्तेदारों को जो है जोड़ देने से बनता है। यह जोड़ समवर्ती नातेदारी से मिल जाने से ही होता है और इस नातेदारी में एक से अधिक जोड़े होते हैं और ये रक्त संबंधी ही होते हैं एक दूसरे से। अगला जो है बहुविवाह परिवार, यानी जहाँ एक व्यक्ति एक से अधिक पत्नी या पति से विवाह करता है उसे बहुविवाह परिवार कहा जाता है। तो ये तो साधारण तौर पे बहुत ही कम देखने को मिला है। किसी प्राथमिक परिवार का तीन या उससे अधिक पीढ़ियों में फैल जाना बहुविवाह परिवार का जो है दृष्टांत होता है। हमारा अगला टॉपिक जो है भारत में संयुक्त परिवार क्या है। देखिए अर्थ, सबसे पहले हम अर्थ जानेंगे कि भारत में संयुक्त परिवार का क्या दशा है। कहते हैं प्राचीन काल से ही भारत में परंपरागत परिवार की संरचना को संयुक्त परिवार समझते, समझा जाता था। यानी पहले देखा जाए पुराने समय में तो संयुक्त परिवार को ही काफ़ी प्रायोरिटी दी जाती थी और संयुक्त परिवार ही होती थी, क्योंकि ये गांव में निवास करते थे, गांव में कई पीढ़ी जो थी साथ में रहती थी। लेकिन आज ये संरचना बदलती चली जा रही है। भारत में संयुक्त परिवार को जो है परिभाषित करते हुए कहा जा सकता है कि यह लोगों का वह समूह है जिसमें तीन या अधिक पीढ़ी एक ही छत के नीचे रहते हैं, तो इसको संयुक्त परिवार का नाम दिया गया है। एक ही चूल्हे के पका खाना खाते हैं और सामान्य गतिविधियों में भाग भी लेते हैं। ये लोग नातेदारी व्यवस्था के आधार पर संपत्ति में सामान्य अधिकार भी रखते हैं। तो इसको हम कहते हैं संयुक्त परिवार। और संयुक्त परिवार जो है बहुत अच्छी होती है, विस्तृत होती है और इसमें कई प्रकार जो है सुरक्षा भी महसूस किया जा सकता है। कहता है कुछ अन्य लोगों का कहना है कि संयुक्त परिवार में सामान्य निवास और चूल्हे का होना आवश्यक नहीं है। ठीक है, समाजशास्त्रियों का विचार है कि किसी भी परिवार को संयुक्त होने में तीन दशाओं का होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। पहली दशा तो यही होती है कि पीढ़ी की गहराई कैसी हो, अधिकार है और दायित्व और संपत्ति। देखिए इन कारणों से भी जो है हम संयुक्त परिवार के रूप में इसको परिभाषित कर सकते हैं। कहते हैं दो या अधिक परिवारों में नातेदारी संबंध होता है, ऐसे परिवार अलग अलग रहते हैं, लेकिन जो है संवेगात्मक आधार, संयुक्त संपत्ति और एक ही प्राधिकार पर चलने वाले परिवार जो है प्राथमिक परिवार कहे जा सकते हैं।
संक्षेप में भारत में संयुक्त परिवार के कुछ लक्षण हैं। तो पहला लक्षण तो यही देखने को मिला है कि यह एक एक जो है अधिकारवादी संरचना है। यानी देखा जाए तो इसका पहली बात तो यही आता है कि एक जो है एकाधिकारवाद संरचना है। संयुक्त परिवार में परिवार का मुखिया परिवार और उसके सदस्य से जुड़े हुए मामलों में निर्णय लेता है और इस मुखिया द्वारा लिया गया निर्णय सभी के लिए अंतिम होता है। तो इसे संयुक्त परिवार का रूप दिया गया है। ये लक्षण होता है संयुक्त परिवार का। यह एक परिवार जो है परिवारवादी संगठन होता है। इसका अर्थ यह है कि संयुक्त परिवार के फैसले व्यक्तियों के हक की अपेक्षा परिवार के हक में होता है, यानी व्यक्तियों के हक में नहीं होता है, पूरे परिवार के हक में होता है, जिससे हर एक व्यक्ति को जो है उससे कोई तरह का नुकसान न हो, सभी व्यक्तियों को जो है इसके फायदे हो। इस संगठन में व्यक्तियों को अपनी जो है व्यक्तिगत इच्छाएं यानी पसंदगियों और नापसंदगी का जो है बलिदान करना होता है और यह बलिदान परिवार के मानदंडों, नियमों और परंपराओं के हक में होता है। यानी इसमें जो है कभी कई बार जो होता है अपनी पसंदगी और नापसंदगी का जो है बलिदान भी देना पड़ता है, तभी ये संयुक्त परिवार कहलाता है। कहते हैं अगर परिवार में व्यक्ति का दर्जा उसकी उम्र और संबंधों पर निर्भर होता है, यानी कहते हैं परिवार में व्यक्ति का दर्जा जो मिलेगा वो उम्र और उसके संबंध पे मिलता है। संयुक्त परिवार में व्यक्ति जिसकी उम्र ज़्यादा होती है उसकी प्रतिष्ठा ज़्यादा होता है और कम उसे उम्र वाले की प्रतिष्ठा थोड़ी होती है। यानी ये इसमें कोई दो राय नहीं है, जो छोटा होगा उसकी प्रतिष्ठा सदैव ही कम ही होगा, लेकिन जो बुजुर्ग होगा, जो बड़ा होगा, उसको सभी को बात मानना पड़ेगा, वो उसका जो है काफ़ी उच्च दर्जा भी प्राप्त होगा समाज में। इसी तरह एक व्यक्ति अपने प्रतिष्ठा उसके विवाह और रक्त संबंधी स्थिति से जो है आदरणीय होते हैं, ये रिश्तेदारी के कारण ही है। कहते हैं पति, चाचा चाची और ससुराल के सदस्य का आदर उनके रिश्तेदार में ऊंचा स्थान होने के कारण ही होता है। एक व्यक्ति की प्रतिष्ठा योग्यता और उसे अर्जित योग्यताओं से नहीं गिनी जा सकती। तो ये परिवार का जो है लक्षण के रूप में देखा जा सकता है। कहते हैं अगर लक्षण की बात करें तो अगला लक्षण यही है कि वैवाहिक संबंधों की अपेक्षा रक्त संबंधों को वीरता दी जाती है। यानी वैवाहिक संबंधों की अपेक्षा जो है रक्त संबंध को काफ़ी प्रायोरिटी दी जाती है। इसका अर्थ यही हुआ कि पति पत्नी के संबंध पिता पुत्र या भाई बहन के संबंध से गौण होते हैं। यानी ये बात बहुत उचित भी है। कहते हैं विवाह तो लोग कई कर लेते हैं, लेकिन भाई बहन वो नहीं ला सकते, माता पिता नहीं बना सकते। इसलिए जो है विवाह संबंधों की अपेक्षा जो है रक्त संबंधों को अधिक वरीयता दी जाती है। यानी रक्त संबंध जो होता है सबसे ऊपर होता है। कहते हैं विवाहित तो होता ही रहता है व्यक्ति, एक नहीं कई विवाह के लिए जो है अग्रसर भी होता है, लेकिन जो है अपना भाई बहन सधोहर कहते हैं माता पिता वो प्राप्त आसानी से नहीं कर सकता। इसलिए जो है विवाह संबंधी अपेक्षा जो है रक्त संबंधों को अधिक महत्व दी जाती है।
कहते हैं परिवार संयुक्त उत्तरदायित्व के आधार पर प्रकार्य करता है, यानी ये लक्षण है कि परिवार संयुक्त उत्तरदायित्व के आधार पर प्रकार्य करता है। संयुक्त परिवार का प्रत्येक सदस्य परिवार के अन्य सदस्यों की समस्याओं में भागीदारी करता है और जिस तरह से भी हो उसके, उसकी मदद भी करता है। तो इसका मतलब यही हुआ कि परिवार संयुक्त उत्तरदायित्व के आधार पर सारे कार्य जो है संपन्न करता है, यानी यहाँ पर व्यक्तियों को जो है प्रायोरिटी दी जाती है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। अगर अगली पॉइंट की बात करें जो कि लक्षण के रूप में है, संयुक्त परिवार में सभी सदस्यों पर जो है सामान्य ध्यान दिया जाता है। परिवार की आय को एकत्र कर लिया जाता है और परिवार के प्रत्येक सदस्य की आवश्यकताओं के अनुसार सहायता भी की जाती है। ऊपर हमने संयुक्त परिवार के जो लक्षण बताए हैं, वास्तव में एक आदर्श तस्वीर जो है प्रस्तुत करता है। कहते हैं वास्तव में देखा जाए तो संयुक्त परिवार अपने प्रकारों को उनके आदर्श स्वरूपों से नीचे ही करते हैं। इसका परिणाम यह हुआ है कि आज परिवार के आदर्श लक्षण आंशिक रूप से कम होते चले जा रहे हैं, यानी संयुक्त परिवार जो है बिल्कुल खत्म सा होता चला जा रहा है। ऐसे परिवार जो कृषि और व्यवसाय करते थे उनके लिए संयुक्त परिवार उपयोगी होता था। कृषि और व्यवसाय ऐसी गतिविधियां थी जिनमें संयुक्त परिवार भूमि धन की आवश्यकता होती थी, लेकिन आज जो है लोग कृषि करना, व्यवसाय करना पसंद नहीं करते, जिसमें की वजह से क्या हुआ है, संयुक्त परिवार जो है अपने लक्षण के साथ विघटित हो गया है। उसके पश्चात अगला पॉइंट जो है परिवार में परिवर्तन लाने के कारक। देखिए परिवार में परिवर्तन क्यों आया है, आखिर आज के समय में लोगों ने छोटे परिवार को महत्व क्यों देने लग गए हैं, माता पिता को दूर क्यों रखना चाहते हैं, तो ये क्या कारण हो सकते हैं, क्या कारक होंगे? तो कहते हैं परंपरागत और आधुनिक परिवार में परिवर्तन लाने वाले सबसे कारक जो है मेन, वो है सबसे पहला औद्योगिकरण, दूसरा है नगरीकरण, तीसरा है पश्चिमी संस्कृति, चौथा है आधुनिक शिक्षा और पांचवा है संवैधानिक कारक, परिवार में गृह कलह। कहते हैं परिवार में इतने कलह पैदा होते रहते हैं कि लोग एक अलग ही रहना पसंद करते हैं। परिवार के पर कार्य करने वाले विभिन्न समितियों का उद्भव। तो ये सारे कारक हैं जिसके वजह से परिवार में इतना परिवर्तन देखने को मिल रहा है। उपरोक्त कारकों के कारण परिवार की संरचना, बनावट और पारंपरिक संबंधों में महत्वपूर्ण परिवर्तन आए हैं। आधुनिक युग में परिवार के प्रकार में काफ़ी परिवर्तन आए हैं। कहते हैं परिवर्तन लाने वाले तत्व का विवेचन नीचे दिए जा रहे हैं, जैसे कि नीचे दिखाया भी गया है। पहला पॉइंट तो यही दर्शाता है कि नगरीकरण और औद्योगिकरण के प्रभाव के कारण परिवार के आकार में कमी आई है। शहरी क्षेत्र में बड़े आकार के परिवार के लिए आवास की समस्या बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है और इससे और आगे एक व्यक्ति की आय इतनी पर्याप्त नहीं होती है कि वो बड़े परिवार की आवश्यकताओं को पूरा कर सके।
आजकल के परिवार में बुनियादी रिश्ते पति पत्नी और उसके अविवाहित बच्चे रहते हैं। ऐसे परिवार को एकक परिवार कहते हैं। यानी आज जो शहरों में देखा जाए तो एकाकिक परिवार ही सबसे आगे आ चुका है, यानी संयुक्त परिवार बिल्कुल नष्ट सी हो गई है। दूसरी बात है, एकाकी परिवार में सदस्यों को पारंपरिक संबंध बदल गए हैं। एकाकी परिवार के सदस्य अधिक समानता के आधार पर संबंध रखते हैं। उन्हें आंख बंद करके वरिष्ठ व्यक्तियों को आदर्शों को सुनना नहीं पड़ता है। इसी वजह से जो है वो आगे अलग रहना पसंद करते हैं। यानी आज वो काफ़ी अपने आप के आधुनिकता में जा चुके हैं और वो बुजुर्ग लोगों की बातों को सुनना पसंद नहीं करते हैं। कहते हैं एक परिवार में पति पत्नी और बच्चे अपनी पसंदगी और नापसंदगी पर खुलकर विवाद कर सकते हैं और इस परिवार में परिवार और व्यक्तियों के मसले सामूहिक रूप से तय किए जाते हैं। तो इस कारण से भी जो है इसका सबसे बड़ा यहाँ विघटन के कारण बन जाते हैं। कहते हैं देखा जाए तो कभी कभी वरिष्ठ और धनिष्ठ पीढ़ियों में संघर्ष इसलिए भी हो जाता है कि वो एक दूसरे के संदर्भ में समझ नहीं पाते हैं। यानी आज जो है व्यक्ति एक दूसरे के विचारों को समझना नहीं चाहते हैं। जो पुराने व्यक्ति हैं वो पुराने विचारधारा को लेकर चलते हैं और जो नए व्यक्ति वो नए नए विचारधारा को लेकर चलते हैं, जिसकी वजह से जो है ये भीड़ होना एक स्वाभाविक बात बन गई है। कुछ माता पिता बच्चों पर पर्याप्त जो है ध्यान नहीं भी देते हैं। इसका कारण उनका जो है वास्तव जीवन है, वो बच्चों के उत्तरदायित्व से मुक्त रहना चाहते हैं। तो इस बात से भी वो अलग हो जाते हैं, जिसमें बहुत ही विडंबना उस पर उत्पन्न कर देती है। लड़के और लड़कियां माता पिता द्वारा पसंद किए गए जीवन साथी से विवाह करना चाहते हैं। ये अपने जीवन साथी का चुनाव इस आधार पर करते हैं कि उसमें आकर्षण और वे एक दूसरे के जो है कैरियर और व्यवसाय में सामान्य हैं और उनके आर्थिक लाभ भी एक जैसे ही हैं। जाति, वर्ग और परिवार के मूल्य को, संगता को अब लड़के लड़कियां संगत करना पसंद नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से एकल परिवार जो है विकसित होता जा रहा है। क्योंकि वो लोग आज जो है, आज के नव युवक जो है आकर्षण पे ही काफ़ी आकर्षित होते हैं। लेकिन मैं एक बात जानता हूँ कि आकर्षण से जीवन नहीं जिया जा सकता है। कहते हैं हमें सोच विचार के रूल रेगुलेशन के साथ समझने की ज़रूरत है, क्योंकि एकल परिवार में जीवन नहीं जिया जा सकता। अगर संयुक्त परिवार रहता है तो व्यक्ति को सुरक्षा भी होता है और कई मायने में जो वो एक दूसरे के सहायक भी सिद्ध होते हैं। अगर अगली पॉइंट की हम बात करें तो यहाँ पर यही दर्शाया गया है कि परिवार के आज की स्थिति में नातेदारी के संबंध अधिक मजबूत नहीं होते हैं। अब परिवार सदस्य जो स्वयं लंबी और स्वयं केंद्रित हो, होते जा रहे हैं। अब उनके पास समय, शक्ति, धन नहीं है कि वह अपने रिश्तेदारों एवं नातेदारों को दे सके, इसलिए इनका जो है बहुत ही छोटा आकार धारण करता जा रहा है। कहते हैं अब परिवार अपने बच्चों के प्रति केंद्रित हो गए हैं। सभी परिवार के टूट जाने के कारण माता पिता अब अपने भाई और बहन को और अधिक ध्यान नहीं दे रहे हैं। यानी कहते हैं मैरिज के बाद जो है भाई बहन अलग हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो अपने छोटे भाई बहनों पर ध्यान नहीं देते हैं, वो अपने परिवार के साथ अलग ही रहना पसंद करते हैं।
माता पिता का संपूर्ण जीवन अपने बच्चों के इर्द गिर्द घूमता रहता है और उनके द्वारा भविष्य की सभी योजनाएँ बच्चों का ध्यान में रखकर ही बनाते हैं। तो ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। कहते हैं, देखा जाए तो परिवार द्वारा किए गए प्रकार्य वास्तविकता से हटकर होते हैं। दूसरी एजेंसियाँ समाज में आ गई है जो परिवार के सदस्यों की आवश्यकताओं को पूरा भी करती है। ये एजेंसियाँ यद्यपि निश्चित भूमिका को भी करती है और अपने प्रकार्य में संपूर्ण भी नहीं होती है। आज जो नई संस्था परिवार के कार्यों को करने के लिए उभर कर आई है, उनमें है शिशुगृह, यानी जहाँ पर बच्चों को जो है रखा जाता है, यानी बुजुर्ग माता पिता की आवश्यकता यहाँ पर शिशुगृह ने खत्म कर दिया है। बच्चों के लिए दिन में देख रेख करने वाले केंद्र बनाए गए हैं, वृद्ध आश्रम बनाए गए हैं, जहाँ पर जो है बच्चों की जो भूमिका यहाँ पर ख़त्म कर दिया है वृद्ध आश्रमों ने, क्योंकि माता पिता को बच्चे जो होते हैं वृद्ध आश्रम भेज देते हैं और अपना जीवन जो है बहुत खुशहाली से जीने लग जाते हैं। ठीक है, नर्सिंग गृह भी बनाई गई है, छात्रावास भी बनाया गया है। अब छात्रावास में क्या होता है, बच्चे जो है शुरू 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 से ही माता पिता से अलग रह के जो है छात्रावास में अपना जीवन व्यतीत करते हैं, जिसमें उनको माता पिता की डांट और फटकार सम्मिलित नहीं होता है, जिसकी वजह से वो मनमानी करने लग जाते हैं और अपना जीवन को अलग ही आधार बना लिए हैं। उसके बाद है रेस्टोरेंट, बैंक, क्लब आदि में, यानी आजकल के जो बच्चे हैं इन्हीं चीज़ों में जाना पसंद करते हैं और यहाँ पर जो है गलत बातें सिखाई जाती है, गलत चीज़ें होती है जिसको वो अपने जीवन में उतार लेते हैं, जिसकी वजह से अपराध भी बढ़ती है और कई तरह की दुर्घटना भी घटती चली जाती है। इस तरह की संस्थाओं में परिवार कई प्रकारों को पूरा करता है और जिम्मेदारी अपने ऊपर ले लिया है। इतना होने पर भी परिवार के सदस्य में एक दूसरे के प्रति जो संवेग है, सहायता होती है, वह इन नई संस्थाओं में नहीं पाई जाती है। तो बात तो यहाँ पर क्लियर कट कहा गया है कि जो बातें माता पिता में पाई जाती है, जो परिवार में पाया जाता है, वो संस्थाएँ कहाँ दे सकती है, संस्थाओं में वो चीज़ कहाँ हो सकती है। वहाँ पर तो आपको कुछ समय की संतुष्टि मिल सकती है, कुछ समय आपको इंजॉय मिल सकती है, लेकिन वास्तविकता जो है परिवार में रह के ही आप जीवन का सही आधार समझ सकते हो और सही जीवन भी व्यतीत कर सकते हो। कहते हैं अधिकांश समाजों में परिवार अब उत्पादन की इकाई नहीं रह गई है। उत्पादन में कारखानों के आने के कारण अब घर में वस्तुओं का उत्पादन नहीं होता है। इसके परिणाम स्वरूप परिवार सदस्यों के धंधे घर से बाहर लिए जाना जाना पड़ता है। इस परिवार में परिवार सदस्यों में जो है मानसिक और भौतिक दूरी को बढ़ा दिया है। तो ये बात यहाँ पर साफ कहा गया है कि देखिए आज के समय में क्या किया है कि बहुत से संसाधन जो है अपने उत्पादन कारखानों में होने लग गए हैं, जिसकी वजह से जो छोटी छोटी परिवारों में धंधा हुआ करता था, कार्य हुआ करता था, आज बड़े बड़े संस्थानों ने ले लिया है, जिसकी वजह से जो है मिलजुल के रहने की जो परिस्थिति थी वो ख़त्म सी हो गई है। यानी संयुक्त परिवार को नष्ट करने में जो है औद्योगिकरण ने अपना बहुत बड़ी महत्वपूर्ण योगदान दिया, जिसकी वजह से आज संयुक्त परिवार खत्म हो गया है। और ये जो पहले संयुक्त परिवार इसलिए भी हुआ करता था कि व्यक्ति साथ में रहते थे, साथ में कार्य करते थे और इसमें कई व्यक्तियों की आवश्यकता होती थी, जिसकी वजह से सभी के सभी मिलजुल के कार्य करते थे। लेकिन आज के समय में ये सारी चीज़ें मानसिक तौर से दूर होते चले जा रहे हैं।
कहते हैं पश्चिमी समाजों में परिवार का जो है अस्तित्व का मुकाबला करना पड़ रहा है। इन समाजों में विवाह विच्छेदित की गति बढ़ती चली जा रही है और आपसी भेदभाव भी बढ़ गया है। जो दंपति विवाह विच्छेद करते हैं उनके बच्चों में समयात्मक और सामाजिक तनाव आता चला जा रहा है और उनके निर्माण की जो है अवधि में उन्हें सहायता देने वाली कोई भी नहीं होता है। वह माता पिता जो विवाह विच्छेदन के बाद अपने बच्चों को देखभाल करते हैं, उन्हें गंभीर तनाव का मुकाबला भी करना पड़ता है। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि पश्चिमी समाजों में परिवार की अस्तित्व का मुकाबला करना पड़ रहा है। आज के समाज, हमारा भारतीय समाज जो है पश्चिमी समाजों की जो है मुकाबला कर रहा है, क्योंकि पश्चिमी समाज ने आज इनके जो है मनोविज्ञान और मानसिक तौर से बिल्कुल ही लाचार कर दिया है। क्योंकि पश्चिम समाजों में जो है अलग जीवन यापन किया जाता है, वही जो रूल रेगुलेशन लोग जो है भारत में भी और जो है अलग रह के भी यही मुकाबला कर रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी विडम्बना है और बहुत बड़ी समस्या भी खड़ी कर दिया है। कहते हैं विदेशों में कुछ दंपति ऐसे होते हैं जो बिना विवाह किए रहते हैं, यानी विदेशों में ये एक संस्कृति होती है जहाँ पर वो विवाह नहीं भी करते हैं फिर भी साथ में ही रहते हैं। वे विवाह इसलिए नहीं करते हैं कि वे यदि विवाह कर लेंगे तो उन्हें जल्दी या देर से विवाह विच्छेद करना पड़ेगा, यानी तलाक हो जाएगा। इसलिए विदेशों में वो लोग विवाह नहीं करते हैं, लेकिन साथ में वो ज़रूर रहते हैं और इसलिए भी वो विवाह नहीं करते हैं कि उनको जो है तलाक जैसी जो है गंभीर समस्याओं से जूझना पड़ेगा। इस तरह बिना विवाह किए साथ रहने का मतलब हुआ एक साथ रहने और यौन क्रिया करने का संबंध पाया जाता है, क्योंकि एक साथ रहेंगे तो उनमें यौन क्रियाएं भी होगी, ठीक है। तो ये सारी बातें आज विदेशों में देखने को मिला है। इसका मतलब हुआ कि मित्रों की तरह एक छत के नीचे रहना, यौन संतुष्टि प्राप्त करना, यही विदेश का रूल रेगुलेशन है। और यही हमारा भारतीय समाज भी अपनाता चला जा रहा है कि वो एक छत में रहना चाहते हैं, मित्र बन के रहना चाहते हैं और यौन संतुष्टि प्राप्त करना चाहते हैं, लेकिन विवाही बंधन में नहीं बनना चाहते हैं। और ये सारी बातें विदेशों में हो रहा है और यही बात जो है इंडिया के जो है नौजवानों में भी ये बात घर कर चुकी है। आज आपको इंडिया में भी देखने को मिलेगा कि ये लोग जो होते हैं हॉस्टल होटल में रहते हैं, साथ में अपना जीवन यापन करते हैं। तो इसमें कोई दो राय नहीं है, कई फिल्मों में भी आपको देखने को इस तरह की घटना दिख जाएगा, ठीक है। इसमें एक बहुत बड़ी फिल्म भी रिलीज़ हुई थी जिसको आप शायद पता भी हो, मुझे अभी नाम याद नहीं है तो मैं बताता आपको ज़रूर। उसमें जो है डॉक्टर के रूप में लड़का होता है और वो जो है लड़की के साथ प्रेम प्रसंग करने लग जाता है और एक साथ रहने लग जाता है। और ये सब विदेश में है तो विदेश में रहे तो ही अच्छा है। भारत जो है संस्कृति का देश है, यहाँ पर इन चीज़ों को प्रायोरिटी नहीं दी जाती है। कुछ विवाहित पति पत्नी व्यवसाय में लगे रहते हैं और संदृढ़ आर्थिक स्थिति को होने पर भी बच्चों का प्रजनन नहीं करते हैं। वे बच्चे को अपने घर पर भार स्वरूप मानते हैं। इस तरह के परिवार को दोहरी आय और बच्चे नहीं के नाम से जाना जाता है। यानी इसके वजह से भी देखिए आज बच्चे बिगड़ते चले जा रहे हैं कि माता पिता दोनों जॉब पे लगे रहते हैं और यहाँ बच्चा का जो मन होता है अशांत रहता है और कहते हैं अकेला में व्यक्ति जो है बहुत कुछ सोच लेता है, बहुत कुछ कर लेता है। तो कहते हैं इनको हर तरह की सुविधाएँ मिल जाती है, जिसकी वजह से इनको फूट अलग होने का जो है रास्ता मिल जाता है। कहते हैं माता पिता अपने काम पे लगे रहते हैं, अपने जॉब, अपने करियर को प्रायोरिटी देते हैं। बच्चे यहाँ पर अलग गलत रास्तों पे, गलत तरीके, गलत संगति के रूप में अपना जीवन जो है बर्बाद कर रहे होते हैं। कहते हैं इसराइल में एक विशेष परिवार व्यवस्था मानी जाती है, जिसमें जो है क्विटम्स कहते हैं। क्विटम्स परिवार और व्यक्तियों का एक ऐसा समूह है जो बच्चों का पालन पोषण करता है। इसमें माता पिता से पृथक रहकर बच्चे शिशु गृह में रहते हैं और प्रत्येक क्वेटर्स एक पृथक घर होता है, जिसमें 50 से 2000 बच्चे रहते हैं और यहाँ बच्चों को उत्तरदायित्व संपूर्ण समुदाय का होता है, जबकि माता पिता अलग मकानों में रहते हैं और बच्चे सप्ताह में अपने माता पिता के साथ रहते हैं। देखिए, ये भी जो है पद्धति बहुत गलत है, क्योंकि इसी सबको देख के जो है आज के हमारा समाज बदलता ही जा रहा है। क्योंकि इसराइल में देखिए, ये बहुत बड़ी विडम्बना है कि यहाँ पर जो है पालन पोषण एक जो है कहते हैं एक गृह यानी शिशु गृह में रह के होता है। तो इसके कारण भी जो है माता पिता से उनका संबंध बच्चों का नहीं बन पाता है, जिसके वजह से बहुत ही बड़ी विडम्बना का जो है सामना करना पड़ रहा है। कहते हैं यह सब होते हुए भी सृजनात्मक और प्रक्रियात्मक परिवर्तन के बाद परिवार की भूमिका बच्चों को समाजीकरण में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान दिया है। परिवार अपने सदस्यों को जो है समानात्मक सहयोग दे, देते हैं। कहते हैं बच्चे के प्रजनन और भरण पोषण में केवल परिवार ही संतोषजनक संस्था है। विवाह और परिवार जीवन की सफलता से जो मनोवैज्ञानिक संतोष और सामाजिक आधार मिलता है, उनका जो है धनात्मक दृष्टि से कोई मुकाबला नहीं कर सकता। यानी साधारण शब्दों में देखा जाए तो विवाह एक पारिवारिक जीवन की सफलता को मनोवैज्ञानिक संतोष और सामाजिक आदर से देता है और इन्हीं आदर के मुकाबले से जो है इनका जो है मनोबल काफ़ी बढ़ता है। यानी दृष्टि से काफ़ी मुकाबला भी नहीं होती है। इस कारण परिवार एक ऐसी संस्था है जो सार्वजनिक रूप से जो है अपरिहित संस्था है। देखिए, बहुत बातें जो है यहाँ पर हमें समझ समझिए। कहते हैं कि बहुत सी चीज़ें जो है विदेशों को देख के हम लोग सीखते चले जा रहे हैं। यानी पश्चिमी सभ्यता ने हमारे परिवार को तहस नहस कर दिया है और कहते हैं समय रहते अगर इन बातों पर ना देखा जाए तो शायद ये समाज हमारा नष्ट भी हो जाएगा। इसी के साथ दोस्तों हमारा ये जो परिवार था वो चैप्टर खत्म हो जाता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था। इसमें हमने हर एक पहलू, हर एक बात पर चर्चा किया है जो हमारे जीवन के लिए इम्पोर्टेंट था। परिवार को संयुक्त बनाने का कारणों, इनके फैक्टर, घटक, सब चीज़ पे हमने विचार किया, जो कई क्लास के बच्चों के लिए इम्पोर्टेंट है और ये आपको अच्छे से समझ में ज़रूर आ गया होगा, ठीक है। और आया है तो आपको एक बात भी करना है, वो ये करना है कि इस वीडियो को जितना हो सके दूसरे बच्चे तक भी पहुंचाना है।
क्योंकि ये बीए वाले बच्चों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इतना भी पढ़ के वो चले जाते हैं तो उनका एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा और बहुत सुचारू रूप से हो सकता है, क्योंकि इसमें हर एक बात को जो है इंपॉर्टेंट यहाँ पर दिखाया गया है। तो इसलिए हर एक क्लास के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे Sociology के बच्चे कोई भी क्लास में हो, उनके लिए परिवार जो होगा एक सिलेबस के रूप में ज़रूर है, और ये जो सिलेबस रहेगा उनके ये चैप्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंट भी रहेगा। और आपको इतना ही करना है कि जितना हो सके उन Sociology के विद्यार्थियों तक इस वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करना है जिनको ये ज़रूरी है और जिनको ये चाहिए। तो इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है दोस्तों, आपको उनको नहीं प्रोत्साहित करना है, ना ही उनको किसी तरह के आग्रह करना है। आपने सिर्फ इतना करना है, अपना कर्म करना है, ठीक है। अगर मान लीजिए आप इस कर्म को कैसे कीजिएगा, और इसके लिए आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपने क्या करना है, लिंक को जो क्या करना है यूट्यूब से कॉपी करना है और व्हाट्सएप स्टेटस पे लगा देना है।